हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको banglore की trip पर ले जा रही हूँ। मैं बहुत टाइम से कहीं घूमने नहीं गई थी, इसलिए मैं अपनी फैमिली को बोल रही थी कि मुझे कहीं जाना है। तो फिर पापा ने प्लान किया कि हम लोग banglore चलते हैं और Lalbagh घूमते हैं। तो फ्रेंड्स, वही मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आप मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहें और मैं आपको हर एक जगह का इंट्रोडक्शन देने वाली हूँ। सो स्टार्ट करते हैं। अभी हम लोग जा रहे हैं एयरपोर्ट की तरफ और हमारी फ़्लाइट दिल्ली एयरपोर्ट से है, तो फिर हम लोग दिल्ली एयरपोर्ट के लिए निकल चुके हैं। बहुत टाइम से हम लोग कहीं गए नहीं थे क्योंकि कोरोना की वजह से हर स्टेट में तो lockdown लगा हुआ था और इतने सारे रूल्स थे, रेस्ट्रिक्शंस थे, तो फिर कहीं निकलना तो हो नहीं रहा था। फिर फाइनली अब केसेस भी कम हो गए हैं और हर जगह के रेस्ट्रिक्शंस भी बहुत कम हो गए हैं। तो हम लोगों ने फिर वैक्सीनेशन कराया और पूरी फैमिली ने वैक्सीनेशन कराया एंड देन हम सब लोगों ने जाने का प्लान किया। फ़्लाइट में हम लोग बैठ चुके हैं और मैं कितनी बार फ़्लाइट में ट्रैवल कर लूँ, लेकिन फिर भी मुझे हर बार ही डर लगता है। मेरी सीट बीच में थी तो मैंने फिर अपने भाई से एक्सचेंज की थी, उसको विंडो सीट मिली थी। तो मैंने बोला कि मुझे बाहर का नज़ारा देखना है और मुझे विंडो सीट चाहिए। तो फिर उसने अ, सीट चेंज की मेरे साथ और मैंने इंजॉय किया। बाहर का मौसम काफ़ी अच्छा हो रहा था और ऊपर से काफ़ी हर चीज़ छोटी दिखाई देती है, तो मैं इंजॉय कर रही थी बस। हम पहुँच चुके हैं banglore और यहाँ पर मौसम काफ़ी अच्छा हो रहा है, बारिश हो रही है बहुत ज़ोरों की और मुझे बारिश का मौसम बहुत ज़्यादा पसंद है। और हमारे होटल का व्यू भी काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लोकेशन पर हमारा होटल है। तो अभी हम लोगों ने बस डिनर किया और उसके बाद फिर हम लोगों ने आराम किया और नेक्स्ट डे फिर हम लोग Lalbagh की तरफ निकल आए। यहाँ हम लोग Lalbagh पहुँच चुके हैं और आप देख सकते हैं बहुत खूबसूरत गार्डन है, इसको बॉटनिकल गार्डन भी कहा जाता है। सो, अभी मैं आपको दिखाती हूँ ओवरव्यू पूरे गार्डन का। रात यहाँ बारिश हुई थी तो मौसम काफ़ी साफ़ है, हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा चमकीली नज़र आ रही है। यहाँ पर बहुत पुराने पुराने पेड़ हैं और लकड़ी की कटिंग से यहाँ पर एनिमल्स बनाए गए हैं जो काफ़ी पुराने हैं। और मेरे जीजू यहाँ पर पहले भी आए हैं, तो मैं उन्हीं से पूछ रही थी कि आप ही बताएं इन सब के बारे में।
This is mango tree, ये आप देख सकते हैं mango tree, 250 years Lalbagh. और ये है कैट फिश, ये कैट फिश है, ये भी लकड़ी की बनी है।
और ये तीन लड़के हैं फोटोग्राफी करते हुए।
<laughs> मेरे जीजू बहुत फ़नी नेचर हैं, वो बस ऐसी बातें करते हैं। तो मैं आपको आगे ले चलती हूँ और दिखाती हूँ और भी कौन कौन से यहाँ पर ट्रीज़ की कटिंग से एनिमल्स हैं। यहाँ पर लकड़ी की कटिंग से बहुत अच्छे अच्छे एनिमल्स की डिज़ाइनिंग की गई है और ये कुछ मुझे क्रोकोडाइल जैसा लग रहा है। I don't know what is this but मुझे ये क्रोकोडाइल ही लग रहा है। हाँ क्रोकोडाइल ही है ये और आगे चलते हैं।
और ये देख सकते हैं पीकॉक। और ये नीलगिरी ट्री से बना है। 200 साल पुराना।
अब हम जा रहे हैं फ्लावर क्लॉक की तरफ़, जो काफ़ी बड़ी है और गार्डन के बीच में बनी हुई है। इसके अंदर जाने के लिए तो परमिशन नहीं है, इसलिए लोग बस बाहर से ही पिक क्लिक कर रहे थे। मैं आपको दिखा देती हूँ, ये काफ़ी बड़ी क्लॉक है और ये चल भी रही है, ऐसा नहीं है कि रुकी हुई है, ये चल भी रही है। तो मैं आपको इसको जूम करके दिखाती हूँ। ये देख सकते हैं आप, ये चल रही है, टाइम दिखा रही है ये क्लॉक। देखें आप इसकी सुई सेकंड्स वाली चल रही है। तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा था। यहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा फ़ोटोग्राफी कर रहे थे और बीच में यहाँ पर कार्टून्स भी बने हुए थे। तो यहाँ भी हम लोगों ने काफ़ी फ़ोटोग्राफी की थी और अब आगे चलते हैं, कुछ और देखते हैं। अब हम जाने लगे हैं Lalbagh की सबसे ख़ास जगह यानी कि ग्लास हाउस। और मैं आपको बता दूं, ये जो Lalbagh का एरिया है सारा, ये 240 एकड़ में है और इसीलिए आप देख सकते हैं कितना बड़ा नज़र आ रहा है। तो ये आपको सामने नज़र आ रहा है ग्लास हाउस। सब लोग यहाँ जा रहे हैं और ये काफ़ी भीड़ होती है यहाँ पर। यहाँ की जो हरियाली है, यहाँ के जो पेड़ हैं और जो यहाँ के फूल हैं, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं। यहाँ पर बहुत ज़्यादा पुराने पुराने पेड़ हैं और फिर भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं वो और खूबसूरत नज़र आते हैं। और ये बोटेनिकल गार्डन अपनी हरियाली के लिए ही फेमस है। हम पहुँच चुके हैं ग्लास हाउस और मैं आपको पहले बाहर का व्यू दिखाती हूँ ग्लास हाउस का और उसके बाद मैं इनर व्यू भी दिखाऊँगी। इस ग्लास हाउस में every years two times exhibition होता है, एक बार जनवरी में और सेकंड टाइम अगस्त में।
ये है ग्लास हाउस।
यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे फ्लावर्स का एग्जीबिशन होता है।
आप देख सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत है यहाँ का नज़ारा।
ये टीपू सुल्तान ने बनवाया था, बहुत पुराना है।
चलिए फ्रेंड्स, अब हम इनसाइड व्यू आपको दिखाते हैं ग्लास हाउस का। तो ये है इनसाइड व्यू ग्लास हाउस का और उसके बाद फिर हम लोग वहाँ से एग्ज़िट कर गए और फिर हम लोग निकल पड़े क्लॉक टावर की तरफ। ये आप देख सकते हैं क्लॉक टावर।
और ये देख सकते हैं आप टॉप व्यू ऑफ़ banglore, ये बेंगलुरु का टॉप व्यू है।
इस क्लॉक टावर की एंट्री फीस टू हंड्रेड रुपीज़ है और यहाँ से बेंगलुरु का बहुत दूर दूर तक नज़ारा आप कर सकते हैं क्योंकि ये बेंगलोर का टॉप व्यू है। सो फ्रेंड्स, हम लोगों ने यहाँ पर काफ़ी देर तक बैठकर वक्त बिताया और काफ़ी अच्छा लग रहा था, अच्छी हवा चल रही थी यहाँ पर। तो फ्रेंड्स, ये है Lalbagh के पास में ही स्ट्रीट फूड मार्केट और यहाँ पर हम लोगों ने डिनर किया था। बहुत टेस्टी डिनर था। मैंने अंदर का तो वीडियो नहीं बनाया था, लेकिन मैं आपको बाहर का व्यू दिखाती हूँ। स्ट्रीट फूड मार्केट है ये। यहाँ पर ये मस्जिद है सामने। सो फ्रेंड्स, आपको मेरी Lalbagh की ट्रिप कैसी लगी और आज का मेरा ब्लॉग कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे साथ जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरी वीडियो वॉच कर पाएँ। सो मिलते हैं अगली किसी ख़ास वीडियो में किसी ख़ास ब्लॉग के साथ। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।